दोस्तों चलिए ये वाला phone है, अगर ये वाला phone खो जाता है तो इस phone को कैसे हम ढूंढेंगे, उस बंदे की लोकेशन और उसका फ़ोटो, ईमेल एड्रेस सब कुछ इस पर शो होगा। और ये वाला phone खो जाएगा तो इसमें वो बंदा जो भी गलत पैटर्न डालेगा, कोई भी गलत पासवर्ड डालेगा, तो बंदे का फ़ोटो और उसकी live location
इसमें जो जीमेल पड़ा होगा उस पर शो हो जाएगी।
तो hello doston, मैं आपका दोस्त सन्नी। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, चलिए वीडियो कहीं से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। जैसे ही आप प्ले स्टोर में जाएंगे, यहाँ लिखना है आपको रूप कैचर लिखना है, ठीक है। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अब इसको सिंपली यहाँ से ओपन कर लेना है, ठीक है। अब कुछ यहाँ से इसकी प्राइवेसी दे देनी है, इस पर एक्टिवेट ना करना है। यहाँ पे एक्टिवेट this device जो भी है इसकी परमिशन कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट करना है, एक और नेक्स्ट करना है। यहाँ पे लोकेशन इसकी इनेबल कर देनी है और यहाँ पे नेक्स्ट करना है। और यहाँ पे अलर्ट ईमेल, यानी देखिए when picture taken your location जो भी है, यानी उसकी लोकेशन और उसका फ़ोटो, ये फ्रंट वाला जो सामने वाला कैमरा होता है उससे उसका फ़ोटो क्लिक हो जाएगा, आपके जीमेल पे आ जाएगा। तो यहाँ से इसको एक्टिव करना है, यहाँ से इसकी प्राइवेसी को इनेबल कर देना है। और ये वाला ये जीमेल है तो इसको जीमेल से लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ लोडिंग ले रहा है, इसको चलिए होने देते हैं। तो यहाँ पे कुछ ऐसा आ जाता है, यहाँ से आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। यहाँ से इसको स्किप कर देना है। यहाँ पे कैमरा इनेबल करना है, स्टोरेज इनेबल करना है। तो यहाँ पे देखिए ट्राई it now, कुछ ऐसा इसका इंटरफेस आ जाता है। तो आपको यहाँ पे सिंपली सेटिंग में जाना है, ठीक है। आप सेटिंग में जाने के बाद देखिए इस पर कुछ ऐसे आ जाता है। यहाँ पे टैग पिक्चर इसको इनेबल रहने देना है और यहाँ पे लोकेशन को भी इनेबल रहने देना है, ठीक है। यहाँ पे बैक आ जाना है आपको। अब देखिए यहाँ पे देखिए साउंड रिकॉर्ड, अगर बंदे का साउंड रिकॉर्ड भी करवाना आपको यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। शो मैसेज इसको इनेबल कर सकते हैं। और एक और इम्पोर्टेंट बात आप यहाँ पे ध्यान से सुनना आप, ठीक है। अब मान के चलो आपका ये वाला phone है, ये चोरी हो चुका है, तो आपको क्या करना है कि इस phone में यहाँ से आपको जीमेल से लॉगिन कर लेना है, ठीक है। यहाँ से आपको इनेबल करोगे आप, जब भी इस आ, ये phone मान लो चोरी हो गया, इस पर पैटर्न लगा हुआ है, पासवर्ड लगा हुआ है, अगर वो यहाँ से गलत कोई भी पासवर्ड डालता है, चूज़ करता है, देखता है कि कहीं खुल ना जाए, ऐसे करता है, तो सिंपली आपके जीमेल पे उसके ये सामने वाला कैमरा इससे उसका फ़ोटो और लोकेशन दोनों इस पर शो हो जाएंगे आपके दूसरे वाले phone में। जब जीमेल को लॉगिन करोगे, इस वाले जीमेल को, इस वाले जो चोरी हुए phone के जीमेल को किसी दूसरे phone में लॉगिन करोगे तो पता चल जाएगा कि इस बंदे ने आपका phone चुराया है, मिला है। तो ऐसे ही आप कर सकते हैं। देखिए इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, इनको इनेबल यहाँ से कर सकते हैं। तो बस दोस्तों, अब यहाँ से आपको देखिए टेक पिक्चर, यहाँ से आप फ़ोटो भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैं अभी दिखा नहीं सकता हूँ फ़ोटो कि वो ये कुछ हमारी प्राइवेसी के ख़िलाफ़ है। तो यही है सब। बहुत अच्छा एप्लीकेशन है दोस्तों। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। तो चलिए मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।